जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में अब हम देखेंगे F Y, S Y and T Y B B A, B B A I B and B B A C A 2013 pattern and 2019 credit pattern के Exam Time Table के बारे में आज हम जानेंगे। यूनिवर्सिटी ने तो टाइम टेबल भेज दिया है, लेकिन पेपर कब शुरू होने वाले, फर्स्ट सेम के पेपर का स्लॉट, टाइम स्लॉट क्या है, सेम सेकंड के एग्ज़ाम का टाइम स्लॉट क्या है, एग्ज़ाम कब से शुरू होने वाली है और एग्ज़ाम के रिले रिलेटेड Important Links मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो अंत तक जरूर देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को भी भेज दीजिए। और एग्ज़ाम के बारे में अप टू डेट जानकारी जानने के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। ओके, चलो तो हम वन बाय वन ये समरी देख लेंगे। देखिए, FY, SY और T Y B com, sorry T Y B B A, B B A I B and B B A C A 2013 और 19 Credit Pattern का Exam Time Table पब्लिश हुआ है। आज हम वो सिंपल लैंग्वेज में अंडरस्टैंडिंग करने वाले हैं। तो देखिए, अब सबसे पहले हम Exam Time Table समरी देखने वाले हैं। वहाँ की फैकल्टी BBA 2019 Credit Pattern का सेम फर्स्ट का एग्ज़ाम कब स्टार्ट होने वाला है? 10 से 16 मार्च के, 10 मार्च से शुरू होने वाला है और वो 16 मार्च 2022 तक चलेगा। उसका टाइम स्लॉट रहेगा 4 बजे से 6 बजे तक। ओके, सेम सेकंड का जो टाइम का शेड्यूल है, एग्ज़ाम का टाइम का शेड्यूल, वो 17 मार्च 2022 से शुरू होगा और 24 मार्च 2022 तक चलेगा। ये बैकलॉग के लिए रहेगा। जो बच्चे SY के हैं उनके अगर सेकंड ईयर का कोई सेकंड सेम का कोई सब्जेक्ट बैक रहेगा तो वो बच्चा, वो स्टूडेंट क्या कर सकता है, 17 से 24 मार्च 2022 तक दोपहर 1 बजे से 3 बजे के टाइम स्लॉट पे एग्ज़ाम दे सकेगा। सेम थ्री की एग्ज़ाम रेगुलर और बैकलॉग स्टूडेंट, उनकी एग्ज़ाम कब होने वाली है? 10 मार्च से 16 मार्च 2022 में दोपहर 1 बजे के 1 बजे से 3 बजे के बीच होने वाली है। उसमें से कोई भी एक घंटे में वो क्या कर सकता है, पेपर दे सकता है। तो सेम फोर्थ की एग्ज़ाम 17 से 24 मार्च की बीच 2022 के बीच में होने वाला है। उसका टाइम स्लॉट रहेगा 4 बजे से 6 बजे तक। उसमें से कौन से भी एक घंटे में वो एग्ज़ाम दे सकता है। तो सेमेस्टर फिफ्थ की एग्ज़ाम उनकी twenty fifth to thirty first March 2022 के बीच होने वाली है और उसका टाइम स्लॉट रहेगा 1 से 3 बजे तक। जो बच्चे TY में हैं उनका सेमेस्टर फिफ्थ का एग्ज़ाम 25 से लेकर 31 मार्च तक होने वाला है और टाइम स्लॉट रहेगा 1 से 3 बजे के बीच। और जो बच्चे सेमेस्टर सिक्स में है 2013 Credit Pattern के, तो उनका टाइम टेबल रहेगा उनका टाइम का शेड्यूल रहेगा 10 से 16 मार्च 2022 में 1 बजे से 3 बजे के बीच में ये एग्ज़ाम होने वाला है। और बाकी के उनके जो सब्जेक्ट रहे फर्स्ट 2013 पैटर्न के, फर्स्ट ईयर का तो पेपर कॉलेज लेवल पर होगा। SY और TY, SY के जो सेमेस्टर 3 और सेमेस्टर 4 के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं 2013 Credit Pattern के, उसके लिए इक्विवेलेंस आने वाला है। तो इक्विवेलेंस के लिए आप क्या करो, आपका टाइम अगर जानना है तो आप क्या कर दीजिए, पिया एग्ज़ाम रिजल्ट मैंने यहाँ पे लिंक दे दिया है 2013 Credit Pattern के लिए आपका जो एग्ज़ाम का शेड्यूल रहेगा वो शेड्यूल जानने के लिए आप P I exam result dot unipune dot A C dot in पर जाइए, वहाँ पे आपका P R N number enter कीजिए और कैप्चा एंटर कीजिए, then आपको आपका एग्ज़ाम का शेड्यूल मिल जाएगा और अपने टाइम टेबल पे भी आप चेक करवा सकते हो। ये मैंने BBA के बारे में 2013 और 2019 के टाइम टेबल के बारे में मैंने अभी इंफॉर्मेशन बताई है। अब मैं इंफॉर्मेशन बताने वाला हूँ F Y S Y T Y B B A I B. Okay, B B A I B यानी bachelor of business administration international business 2019 Credit Pattern के बारे में। उनका सेम फर्स्ट का एग्जाम जो रहेगा वो 10 से 16 मार्च 2022 में 10 से 12 के बीच में हो जाएगा। तो सेमेस्टर सेकंड का यानी कि बैकलॉग का जो एग्जाम रहेगा वो 10 से 16 मार्च 2022 में दोपहर 1 बजे से 3 बजे के बीच में होने वाला है। सेमेस्टर 3 का एग्जाम 19 से 19 मार्च 2022 से 24 मार्च 2022 में 1 से 3 बजे के बीच में होने वाला है। तो सेमेस्टर फोर्थ का जो एग्ज़ाम रहेगा वो 17 से 24 मार्च 2022 के बीच में होने वाला है, वो 10 से 12 के बीच में हो सकता होने वाला है। तो सेमेस्टर फिफ्थ का जो एग्ज़ाम है, आ, मुझे लगता है कि BBA IB का जो एग्ज़ाम शेड्यूल है तीन ये बराबर है मैंने बताया है, लेकिन आप टाइम टेबल भी के पर भी आप चेक करवा सकते हो। सेमेस्टर फोर्थ का एग्ज़ाम आपका 17 से 24 मार्च 2022 के बीच में 10 से 12 बजे के बीच में होने वाला है। तो सेमेस्टर फिफ्थ का एग्ज़ाम 25 से 31 मार्च 2022 में 1 से 3 बजे के बीच में होने वाला है। और मैंने यहाँ पर भी बताया है कि आपको एग्ज़ाम के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो 2013 पैटर्न के बच्चे हैं BBA IB के भी, वो भी अपना शेड्यूल पीआई एग्जाम रिजल्ट और 2019 के भी बच्चे स्टूडेंट चेक करवा सकते हैं अपना पर्सनल इंडिविजुअल टाइम टेबल एक यूनिवर्सिटी का। P I exam result dot unipune dot A C dot in, वहाँ पे आपको एंटर करना है पी आर एन नंबर और कैप्चा एंटर करके आप एग्जाम का शेड्यूल देख सकते हो। वही BBA CA 2019 Credit Pattern उनका सेमेस्टर फिफ्थ का एग्जाम 7 से 11 मार्च 2022 में 1 बजे से 3 बजे के बीच में होने वाला है। तो सेमेस्टर सेकंड का एग्जाम 7 मार्च से 11 मार्च 2022 में 10 से 12 बजे के बीच में होने वाला है। तो सेमेस्टर तीन का एग्ज़ाम 12 से 17 मार्च 2022 में 1 से 3 बजे तक होगा। तो सेमेस्टर फोर्थ का एग्ज़ाम 12 मार्च से 16 मार्च 2022 चार ते सॉरी चार बजे से छः बजे के बीच में होने वाला है। तो सेमेस्टर फिफ्थ का एग्ज़ाम 19 से लेकर 23 मार्च 2022 1 से 3 बजे के बीच में होने वाला है। और आपको मैंने बताया है कि अगर B B B S C A का 2013 पैटर्न का कोई कैंडिडेट है तो उन्हें अपना Exam Time Table का जो शेड्यूल है वो P I exam result dot unipune dot A C dot in पर आपको मिल सकता है। वहाँ पे आप क्या कीजिए, अपना P R N number enter कीजिए और कैप्चा एंटर करके आप Exam Time Table देख सकते हो। और यूनिवर्सिटी के होम पेज पर भी आपको Exam Time Table में जाके क्या करना पड़ेगा, आपका एग्ज़ाम का शेड्यूल देखना पड़ेगा। मैं यही बताना चाहता हूँ कि आप हॉल टिकट इन अपने कॉलेज से संपर्क करके क्या कीजिए, कलेक्ट कर दीजिए। हॉल टिकट के ज़रिए आपको पता चलेगा कि आपको कौन-कौन से पेपर यूनिवर्सिटी के देने वाले हैं। ओके, एग्ज़ाम के लिए लिंक आपको यहाँ पर दे दी है S P P U exam dot in. आपको मालूम है इस लिंक पर जाने के बाद आपको पी आर एन नंबर यानी कि यूज़र नेम आपको डालना है और चार डिजिट का जो यूनिवर्सिटी ने पासवर्ड दिया है वही आप एंटर कर दीजिए। एक्टिव टेस्ट में जाके आपकी एग्ज़ाम का जो पेपर है वो सिलेक्ट कर दीजिए और अपना टेस्ट आप कंटिन्यू दे सकते हो। आपको यूज़र नेम और पासवर्ड यूनिवर्सिटी ने भेज दिया है लेकिन आपको मिला नहीं है या आपके पास था लेकिन आपसे डिलीट हो गया, तो इसके लिए आप क्या करो, S P S dot unipune dot A C dot in पर जाइए, वहाँ पर क्लिक करके आप यूनिवर्सिटी का यूज़र नेम और पासवर्ड मिलवा सकते हो Online Exam के लिए। पेपर में कोई दिक्कत आती है तो ग्रीवेंस के लिए आप S P S dot unipune dot A C dot in पर जाकर आप ग्रीवेंस ऐड कर सकते हो। Online Exam Score आपको जानना है 48 आवर्स के बाद पेपर होने के बाद, तो P I exam result dot unipune dot A C dot in पर आपको आपके Online Exam का स्कोर दिखाई देगा। और अगर आपको डिटेल में टाइम टेबल जानना है तो यहाँ पर लिंक दे दी है, वहाँ पर जाइए या क्लिक कीजिए इस लिंक पे और डेस्कटॉप मोड सिलेक्ट करके फैकल्टी कॉमर्स और मैनेजमेंट सिलेक्ट कर दीजिए। वहाँ पे कॉमर्स फैकल्टी में आपको ये टाइम टेबल दिखाई देगा। पेपर देते समय अगर आपको कोई टेक्निकल क्यूरी आती है तो क्यूरी आपका किसे पूछ सकते हो, किस नंबर पे, तो zero two zero seven one five three zero two zero two इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप अपने कॉलेज से एग्ज़ाम सी ओ से या एग्ज़ाम सेल को कांटेक्ट कर सकते हो। अगर कोई दिक्कत आती है तो मुझे चैट बॉक्स में ही आप मेंशन कर दीजिए, आपके सवालों के जवाब यहाँ पर मिल सकते हैं। ओके, आपको एग्ज़ाम के लिए all the best, best of luck for exam. Exam hall ticket collect कर दीजिए और आपको पेपर के लिए और स्टडी के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं। तब तक आपको यही ऐसे ही जानकारी जानने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करने मत भूलिए। देखते रहिए ऐसे ही एजुकेशनल वीडियो। तब तक आपके लिए जय हिंद, All The Best, धन्यवाद।